तो गाइस आज किस वीडियो के अंदर मैं लेकर आचुका हूँ एक LPG गेस सिलेंडर की टंकी जिसमें फिलहाल 10 किलो के आसपास गेस भरी हुई है और ये अधिकतर घरों के अंदर यूज की जाती है खाना वगेरा पकाने के लिए और आज हम लोग आचुके हैं घर से काफी किनारे और जश्ट यहां पर आपके सामने है एक बहुत बड़ा और उचा पूल और इसकी उचाई की बात की जाए तो लगबग मेरे हिसाब से 60 या 70 फिट की होगी तो आज हम इस गैस सिलेंडर की टंकी को उस 70 फिट की उचाई पूल से नीचे खाई में गिराने वाले हैं या फिर आग लग जाएगी या फिर क्या हमें नुकसान देखने को मिलेगा तो चलिए शुरू करते हैं झाले हैं तो गाइज इसे गिराने से पहले मैं आप सभी से बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो में दिखाए गए किसी भी चीज को आप गलती से भी कहीं ट्राइ करने की कोशिश मत कीजेगा क्यूंकि यह सब करना काफी ज्यादा हद तक डेंजरस हो सकती है और यह जो शब्द इतन से नहीं किया जाए तो यहां पर काफी ज्यादा नुकसान हो सकता है क्लोस्यर आइ झाल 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 तो गाइज फाइनली जो ये हमारी टंकी है ये 70 फीट की उचाई पूल से नीचे खाई में गिर चुकी है और आप लोग देख सकते हो ये जो हमारी टंकी है ये बिल्कुल वेसी ही है जैसे पहले थी क्यूंकि हमने इसको पानी के उपर गिराया अगर इसको हम खाई के उपर गिराते तो यहां पर काफी ज़्यादा नुकसान हमें देखने को मिलता तो हम उमीड करते हैं ये वीडियो आपको देखने में काफी ज़्यादा मज़ा आया होगा और इसी तरह वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लिजे और साथ